Amritsar में वैसे तो बहुत कुछ है देखने को और खाने को, लेकिन बहुत ही कम टाइम में यानी कि 1 या 2 दिन में आप क्या क्या कर सकते हो, कहां कहां जा सकते हो, इस वीडियो को देखने के बाद सब कुछ क्लियर हो जाएगा। Hey guys, welcome back to Thakur Saurabh vlog. और आज की ये वीडियो होने वाली है अमृतसर की हमारी ट्रिप के बारे में, जहां मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ काफी सारी इंफॉर्मेशन। ऑटो से उतर के जब मैंने सामने देखा तो बस देखता ही रह गया। और फिर 10 रुपए की टिकट लेकर मैं सीधा चला गया Partition Museum के अंदर, जहां मैंने देखा कि पार्टीशन के टाइम यानी कि बंटवारे के टाइम लोगों ने कितना कुछ झेला था। म्यूजियम से निकलते टाइम दिखी महाराजा रंजीत सिंह की बहुत बड़ी मूर्ति। 2 मिनट चलते ही हम पहुंच गए jalia wala bhag. यहां हमने देखा दीवारों पर गोलियों के निशान। मार्केट के बीच से होते हुए हम सीधा पहुंच जाते हैं दरबार साहिब यानी कि हरमिंदर साहिब, जिसे गोल्डन टेम्पल के नाम से भी बहुत ज्यादा लोग जानते हैं। परिक्रमा करते टाइम हमने देखा एक पेड़ जिसके नीचे बाबा बुढ़ा सिंह जी बैठते थे। अब बारी आती है पेट पूजा की, जहां हमने मस्त छोले भटूरे ट्राई किए और फिर हम वहां से मार्केट के बीच से होते हुए सीधा पहुंच गए durgiana temple.
इस बोर्ड पर मंदिर की डिटेल्स दी हुई हैं कि कौन सी डायरेक्शन में कौन सा टेम्पल मिलेगा। दुर्गियाना तीर्थ टेम्पल जो कि काफ़ी हद तक गोल्ड से बना हुआ है और उसके चारों तरफ है सरोवर, और इस सरोवर में 90 से ज़्यादा तीर्थ स्थानों का पानी भरा गया है, मतलब मिलाकर इस पूरे सरोवर को भरा गया है और चारों तरफ ये सरोवर है और बीच में है ये मंदिर, दुर्गियाना तीर्थ मंदिर के नाम से अमृतसर में ये बहुत पॉपुलर है। इस तरफ है मेन टेम्पल और बिल्कुल राइट साइड में आप देखेंगे तो प्राचीन हनुमान जी का बड़ा मंदिर दिखाई देगा। ये इंडिया का सबसे बड़ा हनुमान जी का टेम्पल है। यहाँ पर लोग आते हैं मन्नत लेके संतान प्राप्ति की। पुत्र प्राप्ति होने के पश्चात अपने बच्चों को लंगूर की ड्रेसअप में लेकर आते हैं और परिक्रमा कराते हैं मंदिर की, क्योंकि यही यहाँ की सबसे बड़ी मान्यता है। लव कुश ने इसी पेड़ के साथ हनुमान जी को यहाँ पर बांध दिया था। फिर यहाँ के एकदम बेकार कुलचे ट्राई करने के बाद हम सीधा निकल जाते हैं राम तीर्थ की ओर। राम तीर्थ या वाल्मीकि तीर्थ एक बहुत ही बड़ा मंदिर है, जहां वाल्मीकि जी की गोल्ड से प्लेटेड बहुत बड़ी 8 फीट की मूर्ति है और बहुत से अलग अलग टेम्पल है, जैसे कि माता सीता की कुटिया, लवकुश की पाठशाला, सीता माता की रसोई, गुफा वाले हनुमान जी।
कहा जाता है कि 7 परिक्रमा आप गुफा दर्शन में करते हो तो कोई भी मनोकामना आपकी पूर्ण होती है। और यहाँ बैठे हुए हैं एक विशाल हनुमान जी।
यहाँ की एक डिटेल वीडियो मैं चैनल पर अपलोड कर दूंगा ताकि आप लोगों को वाल्मीकि तीर्थ पूरी तरह से मैं घुमा सकूं वर्चुअली। तो इस चैनल को मेक श्योर कि आप लोग सब्सक्राइब कर लें ताकि वो वीडियो भी आप तक पहुंच पाए। और last but not the least, हम जा रहे हैं wagah border. गाड़ी हमने यहाँ पे पार्क कर दी है क्योंकि यहाँ पर है वैले पार्किंग, जो कि वैलेट पार्किंग कहते हैं कई लोग, तो उसके लगे हैं 120 रुपीज़। और अगर आप नॉर्मल पार्किंग करते हैं यानी कि खुद से गाड़ी पार्क करके आते हो तो आपकी सिर्फ 30 रुपीज़ लगने हैं। हमने इसलिए यहाँ पर की है गाड़ी पार्क ताकि ईजी रहे, निकलते टाइम यहाँ पर भीड़ भाड़ धक्का मुक्की हो जाएगी, टाइम लगेगा, इससे पहले हम निकल के भाग जाएंगे। यहाँ के अमेजिंग क्राउड को देखकर मेरे मुंह से निकल गया भाई अल्टीमेट है यहाँ पे।
जैसे ही इंडिया पाकिस्तान के बॉर्डर खुले भाई सारे लोग खड़े हो गए हैं, जोश में भर गए हैं। मतलब क्या बताऊं, तबाही है ये। ये देखो दोनों के गेट ओपन हो चुके हैं, दोनों आर्मी आ गई सामने। वाओ क्या बात है भाई। ये
हिंदुस्तान जिंदाबाद और वंदे मातरम के नारे लगाते हुए टाइम कब निकल गया पता ही नहीं चला।
हम लोग ना थोड़ा सा पहले बाहर निकल चुके हैं क्योंकि अंदर भाई अमेजिंग क्राउड बढ़ता जा रहा है और जो नारे लगवा रहे हैं भाई एक नंबर जोश भर दिया। हम लोग ना आलस में सुस्ती में थे, मतलब मैं भी पूरा भीग चुका हूँ यार।
यार टी शर्ट मतलब हमारी मेरी पूरा टॉप ना गीला हो चुका है इतना,
ये देखो नारे लगा लगा के हम लोग भीग चुके हैं। थोड़ा सा पहले निकले हैं कि हम टाइमली निकल जाएं।
पर जो जोश था, जो मजा आ रहा था ना, ओ हो,
भाई अमृतसर में अगर आप आते हो तो मैं कह रहा हूँ छोड़ो सब कुछ, छोड़ दो, यहाँ आ जाओ।
यहाँ जरूर आओ।
मतलब ये क्या जगह है यार। जैसे ही इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर का गेट खुला भाई क्या हुआ, सारी पब्लिक पागल हो चुकी है भाई, उठ गए कि अब तो पार जाना है।
सारे लोग यार, मतलब रोंगटे
मतलब क्या बताऊं यार, गूज़बम्प्स, अल्टीमेट जगह, अल्टीमेट एक्सपीरियंस, बहुत मजा आया भाई, बहुत एक्सप्लेन नहीं कर सकते। भागते हैं फटाफट से। काफी सारी भीड़ यहाँ भी इकट्ठी है अंदर की तरफ, आपको पता ही है सेरेमनी चल रही है। और अब हम लोग निकलते हैं गाड़ी की तरफ। ये दोनों की हालत देखो, हम बिल्कुल काले काले नजर आ रहे हैं, लेकिन भाई साहब अभी भी अंदर खूब सारा जोश और जुनून भरा हुआ है। एक छोटी सी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, गला खराब हो तो चुका ही है, लेकिन अगर आप अपने साथ कैरी करके लाते हो सिगरेट बीड़ी तंबाकू तो वो गेट पे रख लेंगे। लेकिन भाई उसका एक फायदा भी है, तुम मत लेके आओ, अगर तुम पीते हो मत लेके आओ, बाहर आते टाइम ना बॉक्स में बहुत सारे अलग अलग ब्रांड्स के, तुम आराम से छांटो और फ्री में लेके जाओ, मतलब फ्री में सुट्टा, मजे। और फिर नाइट में हम गए क्रिस्टल चौक, जहां मिलता है veg plus non veg street food, वो भी काफी अमेजिंग। और इस तरह से एंड हुआ हमारे इस अमृतसर के सफर का। अगर ये वीडियो आप लोगों को थोड़ी सी भी पसंद आई है तो भाई इस वीडियो को फटाफट से लाइक कर देना, कमेंट में एक छोटा सा हार्ट तो बनता है। बाकी इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर एंड करके आप लोगों से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.